साब गुड मॉर्निंग सर बताएं गुड मॉर्निंग दिपांशु जी और ITD Cementation Limited ये स्टॉक में लेके आया हूं देखें सिमेंट का नाम मैंने दो-तीन दिनों से काफी लिया है मतलब सागर सिमेंट दिया और भी कई स्टॉक सिमेंट के दिये आज मैं सुबह सुन रहा था विश्वेज जी को वह भी सिमेंट टेक सिमेंट लीडर कमपनी इसका नाम ले दए हो अज सिमेंट का नाम है और fundamental यी बहुत ही श्तॉंग कंपनी है और सबसे भडिया बात है मुझे इन्फ्रा के ऊपर बहुत मैं भुलिश हूं तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने जून ग्यारा को दिया था और नाइंटी सब्सक्राइब दिया था अचीव वहां से नीचे आया हुआ है कि देखें जून का क्वाटर बहुत अच्छा नहीं गया था कंपनी का लाजमी था कि कुछ कोरोना का सेकेंड वेप का भी इंपाक्ट था बट ओवर आप आप देखें जून 2020 और जून 2021 दोनों में रिजर्ट्स का बहुत फरक है और मार्च का जो क्वाटर था वो बहुत ही अब मैं थोड़ा इस कंपनी के बारे मताता हूं वन आप दा बेस्ट फंट मतलब यह अगर पेडिगरी की बात करें तो जितनी भी इंफ्रा इंडिया में काम करती है और सिमेंटेशन कंपनी लिमिटेट की ब्रांच होगा करती तो ट्रैफिल ग्रूप लंडन वहां से इसक और इन्होंने स्वांडवुमी एरपोर्ट बहुत फेमस जो की मैंको का एरपोर्ट है उन्होंने बनाया हुआ है और उस तरीके से इनकी बहुत सारी मतलब अचीवमेंट्स है वहां पे थाइलेंड में और बहार साथ इस्ट एस्ट इस्ट इस फंडामेंटल इंफ्रा कंप कंपनी में जो फंडामेंटल सा वह बहुत बढ़ी है पिछले साथ साल के सेल्स और प्रॉफिट की ग्राफ देखें तो आठ नो परसेंट से कंपनी ग्रोव करते वह आ रही है और जो रिजल्स बीच में थोड़े से हलके ही आते ही है इंफ्रा की कंपनियों में थोड़े इ सब्सक्राइब करेंट की एफाई आइज में देखें मासा सुषेट इंशुडियों टेक्नालोजी 6.74 पिछले 2-3 वाटर में उन्होंने बढ़ाया है तो 11 परसेंट के लगवग एसका भी पूरा कॉन्फिटेंस बीस परसेंट के लगवग है उसमें फ्रैंक्लिन इंडिया परसेंट के लगवग है निप्पॉन ने भी बढ़ाया है तो अवरॉल मुझे लगता कि स्टॉक में इन लेवल्स पर निवेश करते हैं तो डाउनसाइड रिस बहुत कम है मतलब कुछ खोने को बहुत कम है 75 रुब्या का बहुत स्ट्रॉंग सबूर्ट है यहां से यह आर नाइंटी फाइव का टार्गेट नाइंटी नाइंटी फाइव और एवन अंडेड प्लस के लेवल्स दिखाएगा चलिये तो 95 और फिर